हेलो फ्रेंड, नीटिंग Design में देखिए बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा हमारा border Design. आप किसी भी sweater पे, जैकेट पे, कार्डिगन, पुलोवर कहीं भी छोटी-छोटी Design को बना सकते हैं। और इसी Design को अगर पूरे sweater में बनाना चाहते हैं तो थोड़ी-थोड़ी दूर पे गैपिंग करके तीन, पाँच या सात सिलाइयों के गैप के बाद फिर इसी Design को रिपीट कर सकते हैं। तो यही Design आपके पूरे sweater में भी बन के आएगी। तो दिखाती हूँ मैं बैक पोर्शन। देखिए बैक साइड से Design हमारी इस तरह से दिख रही है। बहुत ही आसान और सिंपल सी हमारी ये Design है। तो आज के वीडियो में हम इस Design को बनाना सीखते हैं। ये देखिए इस border Design को बनाने के लिए हमें टेन टेन के मल्टीपल फंदे चाहिए और प्लस वन कर दें तो ये Design सेट हो जाएगी। और यहाँ पे मैं फोर्टी वन फंदों में ये Design आपको दिखाती हूँ। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालिए, border बनाइए और उसके बाद इस Design को स्टार्ट करिए। तो आइए देखते हैं इसकी फर्स्ट रो। और इसमें देखिए स्टार्टिंग के वन टू थ्री फंदे ब्लैक से रहेंगे और अब यहाँ पे हमारा दूसरा कलर वाइट आ जाएगा। तो ये one two three four five फंदे अब हम वाइट के करेंगे और ब्लैक कलर से one two three four five फंदे ब्लैक। अब हम यहाँ से फाइव वाइट फाइव ब्लैक पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। One two three four five फंदे वाइट और one two three four five फंदे ब्लैक के। तो हम इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे। और देखिए जब हम five white five black five white five black करते आएँगे तो रो की लास्ट में सिर्फ थ्री फंदे ही ब्लैक कलर से रहेंगे। ये हमारी रो टू है और इसमें सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे और अब वन टू थ्री फंदे black, one two three white, one two three फंदे ब्लैक और वन हमारा वाइट। अब पहला वाला वाइट जो हमारा एक्स्ट्रा है इसे छोड़ देंगे। अब हम थ्री ब्लैक से लेकर वन वाइट तक की Design रिपीट करेंगे। तो हम रिपीट करके भी दिखाते हैं। वन टू थ्री फंदे black, one two three white, वन, टू, थ्री ब्लैक और वन हमारा वाइट। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये देखिए अब हम रो थ्री पे आ गए हैं और इसमें जो थ्री फंदे वाइट के हैं वो बीच वाला वन वाइट हो जाएगा और जो ये वन वाइट है इसके दोनों के साइड एक एक फंदे मिलाकर यहाँ थ्री फंदे वाइट हो जाएंगे। तो देखिए हम कैसे स्टार्टिंग करेंगे। और सबसे पहले अब हमारा वाइट ही आएगा, वन टू वाइट स्टार्टिंग करेंगे और अब वन टू थ्री फंदे ब्लैक और इस बीच वाले वाइट को हम वन वाइट करेंगे। फिर हमारा ब्लैक आएगा, वन टू थ्री फंदे ब्लैक और one two three white, one two three black और वन वाइट। और देखिए यहाँ पे जब हमने इन्हीं फंदों को बार बार रिपीट किया तो स्टार्टिंग के दो फंदे वाइट के हैं, इसके बाद वन वाइट थ्री वाइट, फिर वन वाइट है थ्री वाइट है और हर एक के बीच में तीन तीन फंदे हमारे ब्लैक कलर से। और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ टू फंदे वाइट कलर से। ये देखिए रो फोर में सबसे पहले वन हम वाइट से करेंगे और वन टू थ्री फोर फंदे ब्लैक। अब हम वन वाइट फोर ब्लैक पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो देखिए वन हमें वाइट करना है और one two three four black, फिर वन हमारा वाइट आएगा और फोर फंदे ब्लैक करते हुए इस पूरी रो को हम बनाएंगे। ये देखिए अब हम रो फाइव पे हैं और इसमें सबसे पहले हमारा ब्लैक आएगा, वन टू फंदे हम ब्लैक के करेंगे, वन टू थ्री फंदे white, one black, one two three फंदे वाइट, वन टू फंदे ब्लैक के। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे, वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की Design रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। देखिए वन ब्लैक से स्टार्ट करना है, वन हमें ब्लैक करना है, वन टू थ्री फंदे वाइट, One black, one, two, three white और वन, टू फंदे ब्लैक के। ये देखिए रो नंबर सिक्स में वन, टू फंदे हम ब्लैक के करेंगे, one, two white, one black, one white, one black, one, two फंदे वाइट, वन, टू हमारे ब्लैक से। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे, वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की डिज़ाइन रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। देखिए सबसे पहले वन हम ब्लैक करेंगे, वन, टू फंदे white, one black, one white, one black, one, two फंदे वाइट और वन, टू हमारे ब्लैक। और इन्हीं फंदों को हमें बार बार रिपीट करना है और जब हम रिपीट करेंगे तो दो डिज़ाइनों के बीच में थ्री फंदे ब्लैक कलर से हो जाएंगे। ये देखिए ये हमारी रो सेवन है और इसमें स्टार्टिंग के वन, टू, थ्री, फोर फंदे हम ब्लैक से करेंगे और अब हमारा वाइट आएगा। वन, टू, थ्री फंदे वाइट और बीच में देखिए one, two, three, four, five, six, seven फंदे ब्लैक, वन, टू, थ्री फंदे वाइट, फिर one, two, three, four, five, six, seven black और वन, टू, थ्री फंदे वाइट। तो देखिए स्टार्टिंग में फोर फंदे ब्लैक हैं, उसके बाद three white, seven black, three white, seven black पूरी रो बनेगी और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ फोर फंदे ब्लैक कलर से हो जाएंगे। ये हमारी रो एट है और इसमें देखिए वन, टू फंदे हम ब्लैक से करेंगे, वन, टू, थ्री फंदे वाइट, वन ब्लैक, One, two, three white, one, two फंदे ब्लैक के। और अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे। वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की Design हम रिपीट करेंगे। एक बार और रिपीट करते हैं। वन हम ब्लैक से करेंगे। वन, टू, थ्री फंदे white, one black, one, two, three white और वन, टू फंदे ब्लैक। तो इन्हीं फंदों को जब हम बार बार रिपीट करते जाएंगे तो बीच में यहाँ थ्री फंदे ब्लैक कलर से हो जाएंगे। ये देखिए रो नाइन और इसमें भी वन, टू फंदे हम ब्लैक के करेंगे, वन, टू फंदे white, one black, one white, one black, one, two फंदे वाइट, वन, टू हमारे ब्लैक से। अब हम इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे। वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की Design रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। वन हमारा ब्लैक आएगा तो यहाँ थ्री फंदे हो गए। One, two white, one black, one white, one black, one, two फंदे वाइट और वन, टू फंदे ब्लैक के। तो देखिए इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को बनाएंगे। ये हमारी रो टेन और इसमें देखिए one, two, three, four, five, five फंदे ब्लैक के बाद वन हमारा वाइट आएगा और फिर देखिए one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine फंदे ब्लैक के और वन हमारा वाइट। फिर one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine black और वन हम वाइट से करेंगे। तो स्टार्टिंग में सिर्फ फाइव फंदे ब्लैक रहेंगे, फिर one white, nine black, one white, nine black करते हुए पूरी रो को बनाएंगे और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ फाइव फंदे ब्लैक कलर से रहेंगे। ये हमारी रो इलेवन और देखिए वन, टू फंदे हम ब्लैक से करेंगे, वन, टू, थ्री फंदे white, one black, one, two, three white, one, two फंदे ब्लैक। अब इस पहले ब्लैक को छोड़ देंगे, वन ब्लैक से लेकर टू ब्लैक तक की Design रिपीट करेंगे। ये हमारी रो ट्वेल्व है और इसमें देखिए वन, टू, थ्री फंदे हम ब्लैक के करेंगे और अब यहाँ से one, two, three, four, five फंदे white, one, two, three, four, five black. फिर हम फाइव वाइट करेंगे, one, two, three, four, five white और one, two, three, four, five फंदे ब्लैक। तो स्टार्टिंग में थ्री फंदे रहेंगे, उसके बाद five white, five black, five white, five black पूरी रो बनेगी और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ थ्री फंदे ही ब्लैक कलर से रहेंगे। ये हमारी रो थर्टीन आ गई और इसमें देखिए वन, टू, थ्री फंदे ब्लैक को ब्लैक करेंगे और अब यहाँ वन, टू फंदे white, one black, one, two white और बीच के फाइव ब्लैक को ब्लैक करेंगे। One, two, three, four, five black. फिर यहाँ पे देखिए वन, टू फंदे वाइट, वन ब्लैक, टू फंदे हम वाइट से करेंगे और फिर बीच के फाइव ब्लैक को ब्लैक कलर से। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है। और देखिए अब हम रो फोर्टीन पे हैं और इसमें one, two, three, four starting के फोर फंदे ब्लैक रहेंगे और अब वन, टू, थ्री फंदे वाइट और one, two, three, four, five, six, seven फंदे ब्लैक के करेंगे। अब हम थ्री वाइट सेवन ब्लैक पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो देखिए वन, टू, थ्री फंदे वाइट और one, two, three, four, five, six, seven फंदे ब्लैक के। और देखिए, जब हम रो की लास्ट में आएँगे तो यहाँ फोर फंदे ही ब्लैक कलर से रहेंगे। ये देखिए, ये हमारी रो फिफ्टीन, जिसमें स्टार्टिंग में देखिए one, two, three, four, five फंदे हमारे ब्लैक से रहेंगे और इस बीच वाले वाइट को वन वाइट करेंगे। और अब ब्लैक कलर से one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine फंदे हम अब बीच में ब्लैक के करेंगे और इस बीच वाले वाइट को वन वाइट। अब यहाँ से वन वाइट नाइन ब्लैक हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। और देखिए one white nine black one white nine black करते आएंगे तो रो की लास्ट में भी फाइव फंदे ही ब्लैक कलर से रहेंगे। ये देखिए फिफ्टीन रो में कितनी खूबसूरत और प्यारी सी हमारी border Design बन के आई है। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये Design आपको कैसी लगी। Thank you.